Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा। हमारा चैनल आपके लिए बहुत प्रयास रहता है कि आपकी स्टडी, आपके एग्जाम्स सभी कुछ अच्छे से जाएं। इसीलिए आज जो हम वीडियो आपके लिए लेकर आए हैं ये हमारे पहले आ चुके वीडियो और इस वीडियो की तरह 100% फ्री है। हमारा चैनल आपसे कभी भी किसी भी पेमेंट की मांग नहीं करता। हम कभी भी दो वीडियो दिखाने के बाद आपसे ये नहीं कहते कि आगे की वीडियो देखने के लिए आपको कुछ पेमेंट करना पड़ेगा। तो हमारे चैनल में सिर्फ एक यही खासियत है कि आपको जितना भी वीडियो देखना है, जब भी देखना है, जितनी बार भी देखना है, आप उसको दे सकते हैं बिना कुछ दिए। तो आते हैं आज के वीडियो पर। आज का वीडियो भी आपके एग्ज़ाम से रिलेटेड है, यानी कि एग्ज़ाम जब होते हैं तो हमें लगता है कि हम फटाफट कुछ हमें ऐसा मिल जाए कि हम रिवाइज़ कर लें इस चैप्टर को। तो ये वीडियो भी आपके रिवीजन के पर्पज़ से ही बनाया गया है। ये है हमारा class 10th Hindi course A की बुक है, Kritika भाग 2, उसका अध्याय है 5, मैं क्यों लिखता हूँ। इस पार्ट में जो है हमारे लेखक अज्ञेय जी ने बताया है कि हम वो आखिर क्यों लिख रहे हैं। जब जो लेखक होता है वो किसी चीज़ को प्रत्यक्ष रूप से यानी कि बिल्कुल सामने से देखता है तो वो ज़्यादा अच्छे तरीके से लिख पाता है, उसके बारे में बता पाता है, बनिस्पत उसके कि उसने कोई चीज़ को सुनी हो तब वो लिखे या वो कल्पना के माध्यम से लिख रहा हो तब। तो इसको इन्होंने खुद अनुभव किया। हिरोशिमा में जो क्या कहते हैं परमाणु बम गिराया गया था, उसके अवशेषों को देखकर उन्होंने इस चीज़ को अनुभव किया और उसको लिखा भी है। तो चलिए पढ़ते हैं इस पार्ट को। तो क्या है, इस पाठ के माध्यम से लेखक ने स्पष्ट किया है कि लिखने के लिए प्रेरणा कैसे उत्पन्न होती है। लेखक उस पक्ष को अधिक स्पष्टता और ईमानदारी से लिख पाता है जिसे वह स्वयं प्रत्यक्ष रूप से देखता है। यानी कि लेखक जब उसे एकदम सामने से देखता है तो ज़्यादा अच्छे तरीके से हर एक बारीकी के साथ, हमारे साथ भी होता है, हमने अगर कोई चीज़ सुनी हो तब अगर हम उसके बारे में देखें और जब हमने देखी हो तब, तो बनिस्बत जब हमने देखी हो तो हम उसके बारे में ज़्यादा जानकारी रखते हैं, ना कि सुनी सुनाई चीज़ों पे हम उतनी जानकारी नहीं रखते हैं। लेखक विज्ञान के छात्र थे, यानी कि वो एक साइंस स्टूडेंट थे। लेखक ने जापान के शहर हिरोशिमा में हुए रेडियोधर्मी विस्फोट के प्रभाव के बारे में केवल सुना था, यानी कि उन्होंने जब परमाणु बम गिरा तो उसके बारे में उन्होंने सिर्फ सुन रखा था। जब वह जापान गए तो वहां एक पत्थर पर आदमी की शक्ल में काली छाया को देखे ये तो उस रेडियोधर्मी के विस्फोट की भयावह रूप में उनकी आंखों के सामने प्रत्यक्ष रूप से प्रतीत होने लगी और उस याद को लेखक ने भारत आकर रेल में बैठे बैठे उसे कविता के रूप में उतारा।
तो अब क्या हुआ कि जब वो जापान गए तो उन्होंने वहाँ पर एक पत्थर देखा। पत्थर के समकक्ष शायद कोई आदमी खड़ा होगा और जब विस्फोट हुआ तो मतलब उस आदमी की छाया पूरी तरीके से उस पर बन गई। मतलब जितना जैसे ये पत्थर था, ये एक ऐसे करके एक पत्थर था, आदमी इसके सामने खड़ा हुआ था, तो ऐसे ऐसे करके जो एक छाया होती है, यहाँ ये पूरा पत्थर काला हो गया और इस समय यहाँ पर पूरा वाइट रहा। मतलब इतना ज़्यादा इम्पैक्ट था उसका, ये चीज़ उन्होंने देखी थी। और उस चीज़ को आके उन्होंने क्या किया, भारत आकर उस पर कविता लिखी। वो भी कहाँ पर बैठे, ट्रेन में बैठे बैठे उन्होंने कविता लिख दी। लेखक मैं क्यों लिखता हूं का उत्तर देते हुए कहते हैं कि मैं इसलिए लिखता हूं क्योंकि मैं स्वयं को जानना चाहता हूं, बिना लिखे मैं इस प्रश्न का उत्तर नहीं जान सकता। अब क्या होता है, हम आखिर कोई काम क्यों करते हैं, तो लेखक एक बार ऐसे ही उलझ गए कि आखिर मैं क्यों लिखता हूं। तो उन्होंने इस चीज का उत्तर जब अपने आप से खोजना शुरू किया तो वो उत्तर पाया कि आखिर वो खुद को जानना चाहते हैं, इसलिए लिखना चाहते हैं। अब आप तो बोलोगे हम तो अपने आप को जानते हैं, हम बहुत सी ऐसी चीजें हैं जो अपने आप से भी झूठ बोलते हैं। तो अगर हम चीजें अपने बारे में लिखें तो आप ये खुद पाएंगे कि हम अपने आप को ठीक तरीके से नहीं जानते। क्योंकि देखिए, कोई भी शास्त्र हो, कोई भी वेद होता है, सबने चीजें बोली ना कि भगवान को हम सभी जगह ढूंढते हैं, लेकिन भगवान कहाँ होते हैं, हमारे अंदर ही होते हैं। अर्थात वो पहली आवाज, वो पहला, जब हमें कोई भी डिसीजन कुछ भी करना हो तो वो पहली आवाज ही भगवान की आवाज होती है। भगवान क्या हमेशा सत्य के रूप में हमारे सामने होते हैं, तो वो हमारे अंदर की, तो मतलब यहाँ पर लेखक अपने आप को जानना चाहते थे, इसलिए उन्होंने लिखना शुरू किया था। लेखक का मानना है कि लिखकर ही लेखक अपने अभ्यंतर विश्वासता को पहचान सकता है और लिखकर ही उससे मुक्त हो सकता है। यानी कि उनके अंदर जो कुछ भी घटित हो रहा है वो उसे जान भी सकते हैं और अगर कुछ ऐसा है तो उससे मुक्त भी हो सकते हैं, इसीलिए वह लिखता है। लिखने के पीछे सभी लेखकों के लिए कोई ना कोई कारण होता है। कुछ ख्याति मिल जाने के बाद कुछ बाहर की विवशता में लिखते हैं, जैसे संपादकों के आग्रह से, प्रकाश प्रकाशक के तकाजे से, आर्थिक आवश्यकताओं से। तो उन्होंने बोला कि जब आप लिखते हैं आपको प्रसिद्धि मिल जाती है, फिर आपके ऊपर एक प्रेशर पड़ने लगता है कि अब आपको लिखना है, तब आपकी स्वेच्छा नहीं रह जाती। तब ये दबाव क्या होता है, जैसे आप लिख रहे हो, आप बहुत फेमस हो गए हो, जैसे राइटर्स के साथ होता है। अब उनके पास होता है कि नहीं आपको अब कोई लेख लिखना है, कल के पेपर के लिए लिखना है, अब उनके ऊपर प्रेशर है कि आपको लिखना है, कोई संपादक है नहीं आपको ये बुक लिखनी है, तो वो प्रेशर में वो चीज़ निकल के नहीं आती जो एक लेखक स्वेच्छा से लिख सकता है, अपनी मर्जी के अनुसार लिख सकता है। वो प्रेशर, अंडर प्रेशर वो काम नहीं हो पाता है।
कुछ अभ्यंतर प्रेरणा से लिखते हैं, यानी अपने अंदर आ रही किसी प्रेरणा से भी लोग लिखते हैं। हर एक रचनाकार या लेखक यह भेद बनाए रखता है कि कौन सी कृति भीतरी प्रेरणा का फल है और कौन सी कृति बाहर ये दबाव का। कोई भी रचनाकार होगा, रचनाकार मतलब राइटर्स जो होंगे, जब वो अपनी कृति का निर्माण करते हैं यानी कि कोई रचना करते हैं, तो ये रचना आप जब भी देखेंगे या खुद लेखक भी देखेगा तो उसको पता होता है क्या चीज़ उसने अपने अंदर आ रही प्रेरणा से प्रेरित होकर लिखा है और क्या चीज़ उसे बाहरी दबाव। यानी कि मान लीजिए कोई एक लेखक है, अब उसकी अपनी जो अंदर की इच्छा होगी वो उस पर, मान लो वो उस समय किसी पुरानी यादों से उलझा हुआ है तो उन यादों से रिलेटेड वो कुछ लिखना चाहेगा, लेकिन अब बाहरी दबाव पड़ रहा है कि भैया इस समय जो है कहीं पर युद्ध चल रहा है, आपको युद्ध की विभीषिका पर एक लेख लिखना है, तो अब वो क्या उसके ऊपर वो बाहरी दबाव है कि उसे युद्ध विभीषिका पर जो लिखना है वो दबाव के कारण लिख रहा है, लेकिन जो वो पुरानी यादों यानी कि संस्मरणात्मक लेख लिखेगा वो अपनी स्वेच्छा से अंदर की प्रेरणा के साथ लिखेगा। तो ये हर रचनाकार को एक डिफरेंस पता होता है। इनमें से कुछ ऐसे ए, आलसी जीव भी होते हैं कि बिना किसी बाहरी दबाव के लिख ही नहीं सकते हैं, या कुछ उसी प्रकार के कि जैसे सुबह नींद खुल जाने पर भी बिस्तर पर तब तक पड़ा रहे जब तक कि घड़ी का अलार्म ना बज जाए। तो आप कुछ रचनाकारों के बारे में हमारे लेखक जो बताते हैं कि कुछ आलसी लेखक भी होते हैं, आलसी जीव भी होते हैं, जिन पर जब तक बाहर का दबाव ना पड़े वो नहीं लिखे, मतलब उनके अंदर की कोई प्रेरणा होती नहीं, वो बाहरी दबाव पे ही काम करते हैं। अर्थात इसकी तुलना वो कैसे करते हैं कि सुबह का हमने अलार्म लगाया और हमारी आंख खुल गई है, लेकिन तब भी हम अलार्म बजने का इंतजार करते रहते हैं कि अलार्म बजेगा तब हम उठेंगे। आपके साथ तो पता नहीं, मेरे साथ तो अक्सर होता है जब तक अलार्म बज नहीं जाए जब तक हम बिस्तर पर पड़े रहते हैं, भले आँख खुल जाए। हमारे साथ ऐसा नहीं होता क्योंकि भाई लगता है कि चलो थोड़ी देर और सो लें। तो ये चीज़ क्या होती है, बाहरी प्रेशर, अलार्म का प्रेशर है कि अब आपको उठना है। उसी तरीके से बाहर के संपादकों, इन सब का प्रेशर होता है कि नहीं अब आपको लिखना है, तभी वो लिखते हैं, जबकि उनके अंदर की कोई प्रेरणा ऐसी जागृति नहीं होती कि वो लिखें। इस प्रकार कृतिकार बाहर के दबाव के प्रति समर्पित हुए बिना उसे सहायक यंत्र की तरह काम में लाता है। यानी कि वो क्या है, वो उसके लिए एक सपोर्टिंग क्या कहते हैं, टूल होता है। जो बाहरी दबाव होता है क्या होता है, सपोर्टिंग टूल होता है कि वो तब काम करना शुरू करेगा, जिसमें भौतिक यथार्थ से संबंध जुड़ा रहता है। यानी कि जो प्रैक्टिकल लाइफ है, जो प्रैक्टिकल लाइफ होती है उससे हमारा डायरेक्ट कनेक्शन रहता है। अब देखिए ये कैसे होगा, इसको हम समझाते हैं। जब लेखक अपनी प्रेरणा से लिखेगा तो वो काल्पनिक लिख सकता है, वो अपनी खुद की यात्राओं के बारे में लिख सकता है, खुद के बारे में लिख सकता है। लेकिन जब बाहरी दबाव पड़ता है तो बाहरी दबाव, मान लीजिए कोई अखबार का है जो लेख चाह रहा है या कोई बुक बुक और चाह रहा है कि कोई आपको बुक लिखनी है, कुछ लिखना है, तो जब ये बाहरी प्रेशर पड़ता है तो वो क्या करता है, वो प्रैक्टिकल लाइफ से लिखे लेखों के बारे की मांग करता है, वो काल्पनिक लिखी चीज़ों की मांग नहीं करता। तो इससे क्या होता है, ये एक सहायक यंत्र भी इसलिए बताया गया है कि वो वास्तविक जीवन से जुड़े रहते हैं, यानी कि प्रैक्टिकल लाइफ से वो अटैच रहते हैं इस बाहरी प्रेशर के कारण। लेखक कहता है कि इस उसे इस सहारे की जरूरत नहीं पड़ती। लेखक कहते हैं मुझे इस सहारे की जरूरत नहीं है, अर्थात वो जो बाहरी प्रेशर का जो एक हमारा सपोर्टिंग टूल है उसकी जरूरत हमारे लेखक को नहीं, यानी कि अज्ञेय जी को नहीं पड़ती है, वह अपने आप ही उठ जाता है। कहने का तात्पर्य यह है कि उनको बाहरी प्रेशर की जरूरत नहीं, अगर आसपास कुछ घट रहा होता है, मान लीजिए कहीं युद्ध हो रहा है, कहीं कोई राजनीतिक षड्यंत्र हो रहा है, कुछ हो रहा है, तो वो खुद ही इन सब चीजों पे अपने आप ही लिख देते हैं कि बनिस्पत उन पर कोई प्रेशर डाले। अलार्म भी बज जाए तो भी कोई हानि नहीं। तो कहने का मतलब है अगर मुझे, मैं खुद ही लिख लेता हूं, अगर उसमें भी मुझे कोई बाहर बोल भी देता है तो मुझे कोई हानि नहीं होती है। भीतरी विवशता क्या होती है, यानी कि अंदर की जो हम बोलते हैं विवशता, मतलब हम अप, करना चाहते हैं मगर कर नहीं चाह पाते, उसकी जो फीलिंग होती है। बहुत सारी काम होते हैं, आपके साथ भी ऐसा घटित होता होगा कि बहुत सी ऐसी चीज़ें होती हैं कि हम करना चाहते हैं पर हालातों के कारण या किसी चीज़ के कारण हम उन सारे कामों को कर नहीं पाते, तो वो फीलिंग क्या कहलाती है, विवशता। ठीक है, तो अब यहाँ पर बात हो रही है भीतरी विवशता की। इसका वर्णन करना कठिन है। अब आपको इंटरनल क्या ऐसे प्रेशर आ रहा है कि आप नहीं लिख पा रहे हो, इसे समझने के लिए लेखक उदाहरण देते हैं कि मैं विज्ञान का विद्यार्थी रहा हूं, इसीलिए रेडियो धर्मिता के प्रभाव के क्या प्रभाव होते हैं, इन सब का मुझे पुस्तकीय और सैद्धांतिक ज्ञान है। तो अब ये जो इन्होंने ये चीज बताया भीतरी विवशता, इसको वो कैसे व्यक्त करते हैं, उन्होंने बताया, ये चीज बताना शुरू किया कि मैं साइंस स्टूडेंट था, तो जब क्या कहते हैं आपका ये चीजें होती हैं रेडिएशन वाली, रेडियोधर्मी मतलब रेडिएशन, रेडियो एक्टिव जो चीजें होती हैं, इनका अगर कोई स्पर्श मनुष्य पर हो जाए तो उसका क्या प्रभाव पड़ेगा, ये वो अच्छी तरीके से जानते थे। फिर क्या होता है, जब हिरोशिमा पर अणुबम गिरा तो उन्होंने समाचार में पढ़ा, जब वहां पर परमाणु विस्फोट किया गया तो उन्होंने ये चीज समाचार में देखी थी, उसके प्रभावों का प्रमाण भी सामने आ गया, मतलब पिक्चर्स आई तो उन्हें लगा कि हाँ प्रभाव तो उनको भी दिखने लगे। विज्ञान के इस अनुचित प्रयोग के प्रति बुद्धि का विद्रोह हुआ।
और लेखक ने लिखा भी, पर लेख में अनुभूति के स्तर पर जो यथार्थता होती है वो बौद्धिक पकड़ से आगे की बात होती है। तो उन्होंने बताया कि इसके जो प्रमाण होते हैं, यानी कि सबूत जो होते हैं, एविडेंस जो होते हैं, वो धीरे धीरे सामने आने लगे। क्यों? क्योंकि जब गिरा ये परमाणु बम तो उस समय तो बहुत मतलब बहुत बड़ी बात थी, इतना बड़ा बम गिर गया। फिर धीरे धीरे इसकी जब खबरें आने लगी तो उसके जो है एविडेंस आने लगे कि इसका जो इम्पैक्ट हुआ, यानी कि उसके बाद लोगों का क्या हुआ, ये सारी चीज़ें, कितना तो कितने सारे लोग मर गए, लेकिन जो बचे भी उनके ऊपर भी रेडियो एक्टिव जो चीज़ें हुई थी वो प्रमाण सामने आ रहे थे कि मनुष्य के ऊपर कैसा इम्पैक्ट पड़ता है। अब उन्होंने ये चीज़ देखी कि ये सारी चीज़ें उन्होंने क्या देखी थी, उन्होंने उनके पास अभी तक ये पुस्तकीय ज्ञान था, यानी कि उन्होंने ये सारी कि मनुष्य के ऊपर जो है रेडिएशन किस तरह इफेक्ट करता है, ये चीज़ उन्होंने अभी तक क्या थी, सिर्फ किताब में पढ़ी थी, वो जानते थे। लेकिन जब परमाणु विस्फोट हुआ तो उन्होंने वास्तविक यथार्थ यानी कि सचमुच वो चीज़ें होती अपनी आंखों के सामने देखी कि एक्चुअल में ये चीज़ें हो रही हैं। इसलिए मैंने इस विषय पर कविता नहीं लिखी। अब क्या हुआ, जो चीजें हमने पढ़ी हूं उससे कहीं दोगुना असर वहां पर लोगों के अंदर हुआ था। ठीक है, यहाँ पर अब उनकी विवशता का क्या कारण था, हम बता रहे हैं, हम भीतरी विवशता की बात कर रहे थे, उसी पे इन्होंने ये हमको उदाहरण दिया था। तो उन्होंने ये चीज़ क्या बतानी शुरू करी कि हमने अभी तक ये सारी चीज़ें किताब में पढ़ी थी, लेकिन जब हमने उसके एविडेंस देखना शुरू किया कि कितना बुरा इम्पैक्ट होता है इस चीज़, क्योंकि आप पे लगेगा ये चीज़ है लेकिन पीढ़ियों तक इसका इम्पैक्ट रहेगा, ये चीज़ उनको नहीं पता थी। तो इस ये उन्होंने नहीं लिखा इस बारे में। क्यों? क्योंकि वो अंदर से ही वो सारी चीज़ें ला ही नहीं पा रहे थे कि वो इस पर कुछ लिख पाते। तो ये थी उनकी भीतरी व्यवस्था, चाहने के बावजूद उस चीज़ों को कागज कलम पर ना उतार पाना, ये होता है भीतरी व्यवस्था की हमको कोई चीज अंदर से रोक रही है। लेखक बताते हैं कि युद्ध काल में ब्रह्मपुत्र नदी में बम फेंक कर हजारों मछलियों को मार देते थे। जीव के इस उपव्यय पर से जो व्यथा भीतर उमड़ी थी उसे एक सीमा तक अणुबम द्वारा व्यर्थ जीव नाश का कुछ कुछ अनुभव कर सका था। तो अब क्या हुआ, जब युद्ध हुआ था तो क्या करते थे भाई, इतनी बड़ी सेना थी तो उसको खाना खिलाना है। अब खाना खिलाने के लिए भाई भाई उनको पौष्टिक चाहिए, प्रोटीन चाहिए, तो फिश के अंदर बहुत ज़्यादा प्रोटीन होता है।
तो क्या करते थे, नदी में बम गिरा दिया, बम का विस्फोट हुआ तो उससे हजारों लाखों मछलियां मर जाती थी। अब देखिए, सैनिक इतना खा तो सकते नहीं है ना, तो उसमें क्या उनकी जरूरत से ज्यादा जीवों का नाश हुआ। और यही चीज उन्होंने कहाँ देखी, जापान में देखी। मतलब आप एक युद्ध का विराम चाहते थे, जापान को रोकना चाहते थे, इसलिए आपने अणुबम गिराया और उसका इंपैक्ट क्या हुआ, उसके इंपैक्ट में हजारों करोड़ों लोग मर गए और उसका पीढ़ी दर पीढ़ी असर होता रहा। इस चीज को उन्होंने इस तरीके, जीवनाश, जीवनाश मतलब किसी जीवन का नाश करना, ये चीज उन्होंने ब्रह्मपुत्र की नदी और हिरोशिमा इन दोनों को कनेक्ट करने की बात बोली है। लेखक कहते हैं कि अनुभव घटनाओं को अनुभूति, संवेदना और कल्पना के सहारे आत्मसात कर लेती है। अब इस लाइन को समझिए, हमारा अनुभव यानी कि हमारा एक्सपीरियंस जो है, हमारे साथ साथ जो घटनाएं घटित होती हैं उससे जो अनुभूति यानी कि हम जो फील करते हैं, जो हमारे अंदर संवेदनाएं यानी कि फीलिंग्स जागती हैं और जो उसमें हम कल्पनाएं करने लगते हैं। मान लीजिए सपोज आपके साथ अगर कोई घटना होती है तो आप उसको एक्सपीरियंस कर रहे हो, उसके साथ ही आपके अंदर कुछ फीलिंग्स भी जाग रही हैं, अच्छी बुरी जैसी भी हैं। अब उनसे आपको क्या प्रेरणा मिल रही है, क्या चीजें हो रही हैं, ये सभी चीजें हम कल्पना के साथ अपने पेपर पेन पे उतारते हैं। जिनको लिखने का शौक है वो इस तरीके से करते हैं। आजकल जैसे लोग हैं रील्स बना देते हैं, मीम्स बना देते हैं, वीडियो बना लेते हैं, हर चीज का अपना एक्सप्रेस करने का तरीका होता है। तो लेखक ने आत्मसात उसको कैसे किया, अपनी राइटिंग के थ्रू किया। जापान जाकर जब हिरोशिमा के अस्पताल में रेडियो पदार्थ से आहत और कष्ट पा रहे लोगों को देखा, सब देखकर तत्काल कुछ नहीं लिख सका। मतलब वो इतना ज्यादा स्तब्ध हो चुके थे इस सारी त्रासदी को देखकर, क्योंकि देखिए जब रेडिएशन स्किन पे लगता है तो वो बहुत ही गलत इंपैक्ट डालता है। मतलब कहने का मतलब धीरे धीरे स्किन गलने लगती है। शुरू शुरू में आपको कुछ पता नहीं चलेगा, लेकिन धीरे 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 सेल्स डेड होने लगते हैं और वो डेड हो जाती है। मतलब बहुत ही पेनफुल जो होता है सब कुछ होता है। तो जब उन्होंने ये सारी चीज़ें देखी तो वो तत्काल इतने ज़्यादा मतलब हैरान रह गए, परेशान हो गए। मतलब होता है ना कि हम एकदम से देखकर एकदम शॉक्ड हो जाएं कोई चीज़ तो हम कुछ रिएक्ट नहीं कर सकते। वही चीज़ लेखक के साथ हुआ, वो एकदम ऐसे शॉक्ड हो गए थे कि वो कुछ रिएक्ट नहीं, यानी कि कुछ भी वो लिख नहीं पा रहे थे। एक दिन लेखक सड़क पर घूम रहे थे, तभी उन्होंने जले हुए पत्थर पर एक लंबी सी उजली छाया देखी। मतलब मैंने जो अभी पत्थर बताया था कि एक पत्थर था, उसके आदमी कोई आदमी खड़ा था, उसी समय विस्फोट हुआ। तो विस्फोट का इंपैक्ट ऐसे, जैसे मैं यहां पर खड़ी हूं, इस तरीके से मैं यहां पर खड़ी हूं, सामने अगर होगा तो क्या होगा, उस इंपैक्ट से पीछे का जो पत्थर था वो मेरी छाया के आसपास पूरा जल गया, लेकिन मेरी छाया का इंपैक्ट यानी कि उतनी जगह पर वाइट वाइट हो गया, बाकी पूरा पत्थर जल गया था। ये चीज लेखक ने अपनी आंखों से देखा।
उस छाया को देखकर थप्पड़ सा लगा, मतलब एक झटका जिसको हम बोलते हैं। उन्हें लगा कि भीतर कहीं सहसा जलते हुए सूर्य सा उगाया और डूब गया। कहने का मतलब सोचिए, एक आदमी उस समय भस्म हो गया होगा, जो अगर पत्थर पे अगर वो काली छाया पड़ सकती है तो सोचिए वो आदमी का क्या हाल हुआ होगा। तो ये सारी चीज देखकर वो एकदम शॉक्ड हो गए थे, ये उनकी फीलिंग थी। लेखक बताते हैं कि उस समय जैसे अणु विस्फोट मेरे अनुभूति पक्ष में आ गया और एक अर्थ में वह खुद हिरोशिमा के विस्फोट का भोक्ता बन गए। मतलब कहने का तात्पर्य, उन्होंने जब ये सारी चीजें खुद देखी तो उन्हें लगा कि शायद लग रहा था उनको कि वो खुद ही उस समय वहां विस्फोट के समय मौजूद थे और वो सारी चीजें जो अस्पताल में उन्होंने देखी और उस पत्थर पे जो देखी वो उनके साथ घटित हुई हैं, उन्होंने उसको अपने इतना नजदीक फील किया। इसी से यह सहज विवशता जागी। भीतर की आकुलता बुद्धि के क्षेत्र में बढ़कर संवेदना के क्षेत्र में आ गई और एक दिन अचानक उन्होंने हिरोशिमा पर कविता लिख दी। यानी कि भीतर उन्होंने जो कुछ भी फील किया था, सारी चीजें, आकुलता यानी कि भीतरी जो हमारे अंदर अंदर जो इन हम कहते हैं ना बहुत ही ज्यादा विचलित हो जाते हैं, बेचैन हो जाते हैं, इम्पेशेंस हो जाते हैं, तो वो सारी जो फीलिंग थी वो धीरे धीरे बुद्धि पर आई। यानी कि धीरे धीरे उन्होंने जब इतना सारा सारी चीज़ें सोची तो उनके दिमाग पे वो सारी चीज़ें असर हुई और धीरे उन्होंने फिर इस पूरी त्रासदी पर कविता लिख दी। इस कविता को उन्होंने जापान में नहीं बल्कि भारत लौटकर रेलगाड़ी में बैठे बैठे लिखी। यह कविता अच्छी है या बुरी, इससे कुछ मतलब नहीं है। मतलब जब वो हिरोशिमा में थे यानी कि जापान में थे तो वो इन सारी चीजों से इतना ज्यादा शॉक्ड हो चुके थे कि उस समय वो खुद ही अंदर से बहुत ज्यादा बेचैन थे, कुछ नहीं लिख पा रहे थे। लेकिन जब इन्होंने जापान से भारत तक की यात्रा कर ली तब तक उनकी वो जो अंदर की बेचैनी थी वो उनकी बुद्धि पर काबिज हो चुकी थी। और धीरे जब उनको आया कि हमें इस पे कुछ लिखना चाहिए तब उन्होंने भारत आकर इस पर कविता लिखी। तो इस तरीके से हमारे लेखक अज्ञेय जी ने हिरोशिमा के माध्यम से क्यों लिख रहे हैं, वो क्या लिख रहे हैं, क्या विवशताएं होती हैं एक लेखक को लेख लिखने के लिए प्रेरित करती हैं और अज्ञेय जी को खास तौर से क्या प्रेरित करता है, ये उन्होंने हमें इस पाठ के माध्यम से बताया। हमें अच्छे से समझ में आ गया। अब इस पाठ से रिलेटेड कुछ प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न संख्या एक है, हिरोशिमा में बम विस्फोट में हुई क्षति को देखकर लेखक को कौन सी घटना याद आई? तो कौन सी घटना याद आई थी उन्हें? ब्रह्मपुत्र पर, ब्रह्मपुत्र नदी पर बम गिराए जाने वाली घटना याद आई थी। किस तरीके से हजारों करोड़ों मछलियां जो हैं वो मर जाती थी, उस चीज को उन्हें याद आया था। तो क्या है देखिए, हिरोशिमा में अणु विस्फोट से निकली रेडियोधर्मी तरंगों के असमय असंख्य लोगों के काल कलवित कर दिया। लेखक ने उस विस्फोट का दुख भोगते हुए लोगों को देखा। यह देखकर भारत की पूर्वी सीमा की घटना याद आ गई कि कैसे सैनिक ब्रह्मपुत्र में बम फेंककर हजारों मछलियां मार देते थे, जबकि उनका काम थोड़ी सी मछलियों से चल सकता था। इसे जीवों का व्यर्थ ही विनाश हुआ था, यानी कि उन मतलब जो बेकसूर लोग थे वो भी वहां पर मरे थे, तो उसका कोई मतलब नहीं था। तो वहाँ पे मछलियाँ आपको मछलियाँ कितनी खानी थी, आप कितना खा लोगे, किलो, दो किलो, चार किलो, पाँच किलो, अरे हम कह रहे हैं पचास किलो खा लोगे, लेकिन वहाँ तो कितनी सारी मर गई थी। तो बाकी जो थी वो तो सड़कें फेंकी फेंकी गई ना, उनकी तो जान फालतू में गई ना, जो आपको ज़रूरत नहीं थी आपने उनको भी मार दिया। तो वही चीज़ कहाँ पर हुई थी, हिरोशिमा पे हुई थी। आप इस युद्ध में जीतना चाहते थे, इसलिए आपने वहाँ पे अणुबम गिरा दिया, लेकिन उसका नतीजा आपने शहर पे विस्फोट किया, मासूम बच्चे, औरतें, बुजुर्ग ना जाने कितने मारे गए। तो ये क्या था, बेकार में जीवों का नाश था। प्रश्न संख्या दो है, हिरोशिमा में हुए अणुबम विस्फोट के दुष्प्रभावों को पढ़कर भी लेखक कविता क्यों न लिख सका? क्या कारण था कि उन्होंने ये सारे दुष्प्रमाण देखे, इतना इम्पैक्ट देखा, उसके बावजूद भी वो कविता नहीं लिख सके? क्यों? क्योंकि वो भीतरी विवश थे, वो नहीं लिख पा रहे थे, इतनी बेचैनी थी, वो अपने आप को एकाग्र नहीं कर पा रहे थे। यद्यपि लेखक विज्ञान का विद्यार्थी होने के कारण अणु, अणु रेडियोधर्मी तत्व, रेडियोधर्मिता के प्रभाव आदि का सैद्धांतिक ज्ञान गहरी से रख, गहराई से रखता था। कहने का मतलब वो जानते थे कि एटम्स क्या होते हैं, आपके साथ ही आपको क्या कहते हैं रेडिएशंस क्या होते हैं, ये सारी चीजों के बारे में वो अच्छे से जानते थे। लेकिन इसके बाद भी हिरोशिमा के अणुबम गिरने से उसके परावर्ती प्रभावों का विवरण पढ़ने के बाद भी वह लेख आदि में कुछ भी लिख पाया लिख पाया पर कविता ना लिख सका, क्योंकि लेख लिखने के लिए बौद्धिक पकड़ की आवश्यकता होती है, जबकि कविता के लिए अनुभूति के स्तर की विवशता होती है। हिरोशिमा की घटना पढ़ने मात्र से उनके भीतर अनुभूति के स्तर की विवशता उत्पन्न ना हो सकी। तो अब इन्होंने यहां पर उनको क्या बताया कि जब हिरोशिमा पे बम गिरा, सब कुछ वो अच्छे से पहले जानते थे कि ये ये सारी चीजें इंपैक्ट होते हैं, उन्होंने ये सारी चीजें जानी तो उस पर लेख तो उन्होंने लिखा क्योंकि वो बौद्धिक स्तर पे काम करना था, हमने बुद्धि से सोचा और काम को कर दिया, लेख लिख लिया। लेकिन कविताएं जब भी लिखी जाती हैं वो अनुभूति, जब तक हम उसको महसूस नहीं करेंगे, हम उसे उसमें वो फीलिंग नहीं ला पाएंगे कि दूसरे को पढ़ के मजा आए। तो वही आनंद जो दूसरों को आनंद देना है तो पहले खुद को अनुभूति लेनी होगी। तो इसलिए वो वहां पर मतलब जब उन्होंने चीज को, खबर को पढ़ा था तब वो उस पर कुछ रिएक्ट नहीं कर पाए, लेकिन जब वो हिरोशिमा गए, वहां से लौट के आए, तब उन्होंने वो सारी चीजें अनुभूति में ले आए थे, मतलब वो सब चीजें उन सब चीजों को फील कर चुके थे, तब वो उस पर कविता लिख पाए थे।
प्रश्न संख्या तीन है, लेखक अज्ञेय के प्रत्यक्ष अनुभव और अनुभूति में क्या अंतर बताया है? प्रत्यक्ष अनुभव और अनुभूति यानी कि सामने हम जब कोई चीज देखते हैं वो अनुभूति मतलब फीलिंग, इन सब दोनों में उन्होंने अंतर क्या बताया है। लेखक अज्ञेय ने प्रत्यक्ष अनुभव और अनुभूति में अंतर बताते हुए कहा है कि अनुभव तो घटित का होता है, यानी कि जो चीजें हो गई हैं हम उसका अनुभव कर सकते हैं, परंतु अनुभूति संवेदना और कल्पना के सहारे उसे सत्य को आत्मसात कर लेता है जो कृतिकार के साथ घटित नहीं हुआ हो। अब यहां पर कहने का तात्पर्य है, हम कोई चीज को एक्सपीरियंस कैसे करते हैं, मतलब हमारे साथ घटित होगी तो हम एक्सपीरियंस करेंगे, लेकिन हम उस चीज को अनुभूति यानी कि हम फील कब करते हैं, फीलिंग हमारे जब किसी और के साथ घटित हो, घटित हो, हमने उसको देखा हो, जाना हो और उस चीज को उस व्यक्ति ने जो फील किया हो उस चीज को हम अपने अंदर उतार लें, तब वो होती है अनुभूति। अब इसे आप कैसे, अब इसे आप कैसे समझोगे, मैं आपको बताती हूँ। एक आपका एक्सीडेंट, सपोज ऐसा किसी के साथ ना हो, आपका अगर एक्सीडेंट हो जाए तो आप उसको एक्सपीरियंस कर लिया कि आपके साथ क्या हुआ, कैसे हुआ, ये सारी चीजें हुई, ठीक है, तो वो आपका क्या था, एक्सपीरियंस था। लेकिन अब हम आते हैं अनुभूति पे, उसको कैसे, मान लीजिए आपके साथ ये हो चुका है, अब आपने देखा कि एक रास्ते में एक छोटा सा प्यारा सा डॉगी है, उसके ऊपर किसी ने गाड़ी चला दी उसके पैर के ऊपर, तो क्या होगा, आप जानते हो कि एक एक्सपीरियंस आप कर चुके हो कितनी तकलीफ होती है। अब आप उस डॉगी को उठाओगे, उसका उपचार करोगे, उसे डॉक्टर पास ले जाओगे, सब कुछ करोगे, उसके दर्द को आप अनुभव कर सकते हो। क्यों? क्योंकि वो आपके साथ घटित हो चुका है, आप उसे पहले एक्सपीरियंस कर चुके हो, तो अब आप उसके दर्द को, वो, वो बंदा, वो तो डॉगी जो है वो तो बेजुबान है, अब उसके दर्द को आप फील कर पा रहे हो, तो ये होती है अनुभूति, दूसरे के दर्द को अपना कर अपने अंदर वो फीलिंग जागृत करना जो हमारे साथ घटित ही नहीं हुई है, तो ये अनुभूति होती है। ये अंतर लेखक ने हमें बताया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर, उन तथ्यों का उल्लेख कीजिए जो लेखक को लिखने के लिए प्रेरित करते हैं। अब इन्होंने बोला है ना, पूरी कहानी का हमारे पास टॉपिक ही है, मैं क्यों लिखता हूं, तो अब क्या चीजें हैं जो उन्हें बहुत ही ज्यादा इंस्पायर कर रही हैं कि आप लिखिए। क्या है, लेखक को कुछ लिखने के लिए प्रेरित करने वाले तथ्य निम्नलिखित हैं। अपनी भीतरी प्रेरणा और विवशता जानने के लिए लेखक लिखता है, यानी कि हमारे अंदर क्या प्रेरणा, अंदर हमारी क्या प्रेरणा है और क्या चीजें हैं जो हमें लिखने से रोक रही हैं, इसलिए वो लिखना चाहते हैं। नेक्स्ट है, किस बात ने लिखने के लिए उसे प्रेरित और विवश किया है यह जानने के लिए, यानी कि कौन सी ऐसी बात है, मान लीजिए कोई घटना घटी उनके साथ, तो वो घटना क्या हो सकती है, हम अब उसके बारे में लिखने से पहले हम उसके बारे में जानेंगे ना। अब मान लीजिए जैसे आप लोगों को कोई प्रोजेक्ट दिया जाता है, आप उस प्रोजेक्ट के बारे में नहीं जानते मगर आपको लिखना है, तो अब लिखने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, पहले उस प्रोजेक्ट की जो टॉपिक है उसके बारे में आपको सारी नॉलेज इकट्ठा करनी पड़ेगी ना। तो वही चीजें, अगर हम किसी घटना को जानना चाहते हैं तो क्या करना पड़ेगा, पहले हमें लिखने के लिए सोचना। जब हम लिखेंगे तो हम उस बारे में सारी नॉलेज एकत्र कर लेते हैं। नेक्स्ट आते हैं, मन के दबाव से मुक्त होने के लिए लेखक लिखता है। कहने का मतलब हमारे अंदर जब बहुत ज़्यादा भारीपन आ जाता है, हम किसी से कोई बात कह नहीं पाते हैं, हम एक्सप्रेस नहीं कर पाते, उस कंडीशन में हम क्या करते हैं, हम लिखने की कोशिश करते हैं। तो ये हमारा पार्ट था, आप सभी को अच्छे से समझ में आ चुका होगा। ध्यान रखिएगा, एग्जाम्स में ये सारी चीज़ें पूछी जाएंगी, बहुत ध्यान से ये सारी चीज़ें लिखिएगा। तो ये जो one shot revision है ना हमारे, ये सिर्फ हिंदी में ही नहीं है, आपके सभी सब्जेक्ट्स के लिए one shot revision आ रहे हैं। तो अब इन वन शॉट को हम देखेंगे कैसे, उसके लिए आपको सिंपल क्रोम पे जाना है, मैग्नेट ब्रेन टाइप करेंगे, आप ऐप के थ्रू भी एंटर हो सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन आप जैसे ही आएंगे मैग्नेट ब्रेन पे तो आपके सामने एक पेज ओपन होगा जहां पर नीचे की साइड में सीबीएसई इंग्लिश मीडियम लिखा होगा। जैसे आप इसे क्लिक करोगे आपके सामने यहाँ पे आ जाएगा, देखिए one shot revision. आप इस one shot revision को जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने वो सभी क्लासेस आ जाएंगे जिनमें one shot revision अवेलेबल है। आप देख रहे हो seventh, eighth, ninth, tenth, eleventh, twelfth. तो अब आपको अपनी क्लास देखनी है, आपकी क्लास क्या है, टेंथ। यहाँ पे वॉच now लिखा है ना, बस आपको ये वॉच now click करना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे आपके सामने क्लास 10th के one shot revision की पूरी प्लेलिस्ट आ जाएगी। देखेंगे आप इसमें ये सभी सब्जेक्ट्स हैं, physics, chemistry, bio, maths, information technology, history, civics, geography, economics, English, English, Hindi, Sanskrit, Sanskrit. तो देखिए सभी कुछ दिया है। तो आप कोई भी वीडियो दे सकते हैं। मान लीजिए आप सपोज आपको हिंदी में ही देखना है, तो अब आप क्या करोगे, यहाँ पे Hindi full chapter one shot revision आप यहाँ पे क्लिक करोगे। क्लिक करते ही आपके सामने क्या होगा, बुक वाइज आपकी बुक्स है ना कई सारी, तो आपकी बुक्स आ जाएंगी। फिर बुक के बाद ही आपका क्या हो जाएगा, उसमें आगे आप उसको क्लिक करोगे तो आपके चैप्टर्स आ जाएंगे। तो जो भी बुक पढ़नी है, जो भी चैप्टर देखने हैं, उसे आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरीके से वीडियो स्टार्ट हो जाएगा। अब आपको करना क्या, आपको सिर्फ अपना ये वीडियो देखना है, रिवीजन कंप्लीट करना है, क्योंकि भाई एग्जाम आने वाले हैं, टेस्ट होने वाले हैं, तो रिवीजन हो जाएगा हमारा। रिवीजन जैसे ही कंप्लीट आपका हो जाता है तो आप निश्चिंत हो जाइए, क्योंकि कहीं पर भी आपका टेस्ट या एग्जाम हो आप इसे फटाफट दे सकते हैं। हमारा चैनल बहुत कोशिश करता है कि आपकी पढ़ाई में किसी तरह की बाधा ना हो, इसीलिए हमारे चैनल पे आपको 100% फ्री एजुकेशन प्रोवाइड कराई जाती है। इसके लिए हम आपसे कोई भी पेमेंट नहीं लेते हैं। साथ ही यहाँ जितना भी कंटेंट है ये टोटली अरेंज्ड है, यानी कि आप देखेंगे class wise, subject wise, book wise, chapter wise, topic wise हर एक चीज़ टोटली अरेंज है कि एक टॉपिक पढ़ने के बाद दूसरा आपको इधर उधर खोजना नहीं पड़ता। तो इसीलिए हम ये चाहते हैं कि आप हमारे चैनल के साथ बने रहिए। इसे लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching, bye bye.